हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का Alpha Monitor YouTube channel में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे सुबह उठकर रोज़ करें ये चार काम, लौट आएगा निखार, शीशे जैसा चमकने लगेगा आपका face. कौन से हैं वे चार काम, आइए एक एक करके जानते हैं। लेकिन उससे पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दें। त्वचा को खूबसूरत बनाने के लिए लोग ना जाने कितने ब्यूटी प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन कोई भी प्रोडक्ट परमानेंट ब्यूटी नहीं दे पाता है। लेकिन अगर आप त्वचा की चमक को हमेशा बरकरार रखना चाहते हैं या फिर खोई हुई चेहरे की चमक को वापस पाना चाहते हैं तो आपको ये चार काम जो हम आपको बताने वाले हैं उन्हें आपको हर सुबह करना चाहिए। नंबर एक, पिएं ये ड्रिंक। ज़्यादातर लोग सुबह की शुरुआत चाय या कॉफ़ी से करते हैं, लेकिन इसकी जगह आपको सुबह उठते ही एक गिलास पानी पीना है, ना कि चाय और कॉफ़ी। शरीर को हाइड्रेट करने का ये सबसे बेहतरीन तरीका है और ऐसा करने से आपके शरीर में मौजूद सारी गंदगी को बाहर निकालने में आसानी होती है। आप पानी में नींबू या फिर एक चम्मच शहद भी डाल सकते हैं। नंबर दो है, अपनाएं ये स्किन केयर रूटीन। हर सुबह त्वचा का ग्लो वापस पाने के लिए आपको स्किन केयर रूटीन के चार स्टेप ज़रूर अपनाने चाहिए, जिसमें क्लींजर की मदद से चेहरे को साफ करना, एंटीऑक्सीडेंट और एंटी एल्कोहल फ्री टोनर लगाना, मॉइस्चराइज़र लगाना और सनस्क्रीन का उपयोग करना शामिल है। ये स्टेप्स आपकी त्वचा को साफ करने, त्वचा को हील करने, मॉइस्चराइज करने और सुरक्षा प्रदान करने में मदद करेंगे। नंबर तीन है, थोड़ी देर एक्सरसाइज करें। त्वचा का ग्लो आपके ब्लड फ्लो पर निर्भर करता है, जिससे त्वचा को पर्याप्त मात्रा में पोषण मिलता रहता है। इसीलिए आपको हर सुबह आधा घंटा एक्सरसाइज करनी चाहिए, जिसकी मदद से शरीर के गंदे पदार्थ बाहर निकलते हैं और कोलेजन का उत्पादन बढ़ता है। कोलेजन एक प्रोटीन है जो त्वचा का स्ट्रक्चर बनाए रखने में मदद करता है। और नंबर चार है, ब्रेकफास्ट पर फोकस करें। भारत में ब्रेकफास्ट पर काफ़ी कम ध्यान दिया जाता है। अधिकतर लोग सुबह के समय कुछ भी खा लेते हैं, लेकिन त्वचा को स्वस्थ और दमकता हुआ बनाने के लिए आपको स्वस्थ ब्रेकफास्ट करना चाहिए, जिसमें साबुत अनाज, प्रोटीन, फल, सब्जियां और हेल्दी फैट शामिल हों। हेल्दी ब्रेकफास्ट आपके वजन को संतुलित बनाए रखता है, साथ ही आपके शरीर की इम्यूनिटी को बढ़ाता है। अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों और परिवार के लोगों के साथ व्हाट्सएप, फेसबुक पर शेयर करें ताकि उन्हें भी इस जानकारी का पता चल सके और वो भी इसका फ़ायदा उठा सकें। और हाँ, अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो किस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हो, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल बटन पर भी क्लिक कर लो ताकि आपको नए नए वीडियो सबसे पहले मिलते रहें।